जंगल में एक मीनू चिड़िया अपने बेटे मानो चिड़े के साथ रहती थी। मानो चिड़ा मीनू चिड़िया को अपनी माँ कहना बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था, क्योंकि मीनू चिड़िया का आधा चेहरा जला हुआ था। इसी कारण से मानो चिड़े को शर्म आती थी कि वे मीनू चिड़िया उसकी माँ है। फिर एक दिन की बात है, मीनू चिड़िया मानो चिड़े से कहने लगती है।
अरे बेटा मानो चिड़े, देखो आज मुझे बाजार में कुछ सामान लेने के लिए जाना है, इसीलिए तुम मेरे साथ चल लेना।
माँ, आपको तो पता है मुझे आपके साथ बाहर जाने में कितनी शर्म आती है, लेकिन फिर भी आप मेरी बात समझती ही नहीं हो और कोई ना कोई बहाना ढूंढकर मुझे अपने साथ ले जाने की कोशिश करती रहती हो।
बेटा तुम्हारे अलावा मेरा और है ही कौन, इसीलिए मैं तो तुम्हें ही साथ ले जाऊंगी ना।
अच्छा ठीक है ठीक है, मगर मैं आपके बिल्कुल बाजू में नहीं, आपसे थोड़ा पीछे होकर चलूंगा।
फिर अब ऐसा कहकर वे दोनों सामान लेने के लिए चले जाते हैं। मानो चिड़ा मीनू चिड़िया से दूर दूर रह रहा होता है। फिर मीनू चिड़िया को थोड़ी ही देर में रास्ते में एक जगह पर Kabootar मिल जाता है। बस फिर क्या था, उस Kabootar को देखते ही वे मानो चिड़ा तो और भी पीछे छुप जाता है।
अरे मीनू चिड़िया, ये तुम्हारा बेटा मानो चिड़ा तुमसे इतना दूर दूर पीछे पीछे क्यों चल रहा है? सब खैर तो है, क्या हुआ है इसे?
अरे Kabootar, तुम्हें तो पता है इसे मेरे जले हुए मुंह की वजह से मेरे बाजू में चलने से शर्म आती है।
तो फिर मीनू चिड़िया, तुम आखिर मानो चिड़े को सच क्यों नहीं बता देती हो कि तुम्हारा ये मुंह आखिर जला कैसे था?
नहीं नहीं Kabootar, अभी मैं ऐसा नहीं कर सकती हूँ। मैं सही वक्त आने पर मानो चिड़े को सब बता दूंगी।
फिर अब ऐसा कहकर वे सब अपने अपने घरों की तरफ चले जाते हैं। फिर अब अगले दिन सुबह सुबह स्कूल जाते हुए मानो चिड़ा अपना लंच बॉक्स घर में ही भूल जाता है।
अरे ये मानो चिड़ा तो अपना लंच बॉक्स यहीं पर ही भूल गया है, अब पता नहीं क्या खाएगा वो वहाँ पर। लेकिन अगर मैं ये लंच बॉक्स उसके स्कूल देने गई तो वो तो मुझ पर बहुत ज्यादा गुस्सा करेगा।
फिर ऐसे ही मीनू चिड़िया मानो चिड़े को लेकर काफ़ी परेशान होती है और सोच रही होती है।
अरे मैं एक काम करती हूँ, मैं उसके स्कूल चली ही जाती हूँ। क्या हुआ अगर वो मुझ पर थोड़ा गुस्सा करेगा, लेकिन अगर मैं उसे लंच बॉक्स दे दूंगी तो वो भूखा तो नहीं रहेगा।
फिर ऐसा सोचकर मीनू चिड़िया मानो चिड़े के स्कूल में आ जाती है। मानो चिड़े का स्कूल में अभी खेलने का वक्त होता है। वे अभी अपने दोस्तों के साथ होता है, तभी वे मीनू चिड़िया उधर आ जाती है।
मानो चिड़े बेटा इधर आओ, देखो तुम अपना लंच बॉक्स घर पर ही भूल गए थे।
बस फिर क्या था, मानो चिड़ा मीनू चिड़िया की आवाज़ सुनकर जल्दी से उसके पास आ जाता है।
माँ, मैंने तुम्हें बोला भी था तुम कभी भी मेरे स्कूल मत आना, लेकिन तुम फिर भी आ गई हो। चलो अब जल्दी से वापस चली जाओ यहाँ से।
फिर अब वे मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है और मानो चिड़ा वहीं पर बैठा सोच रहा होता है।
अरे अब मैं क्या करूं, आज तो मेरे सारे ही दोस्तों ने मेरी माँ का ये जला हुआ चेहरा देख लिया है। अब मैं इनके पास जाऊंगा तो ये तो मेरा बहुत ज्यादा मजाक उड़ाएंगे।
अब मैं एक काम करता हूँ, मैं अभी यहाँ से घर चला जाता हूँ।
बस फिर अब मानो चिड़ा गुस्से से भरा हुआ घर आ जाता है और घर आकर मीनू चिड़िया से कहने लगता है।
अब बस बहुत हुआ, अब मैं कल से स्कूल नहीं जाऊंगा। मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि तुम मेरे स्कूल में मत आना, लेकिन तुम फिर भी मेरे स्कूल में आ गई हो। अब मेरे स्कूल में मेरी कोई इज्जत नहीं रही है, मेरे सारे दोस्त अब मेरा मजाक बनाएंगे, इसलिए मैं अब स्कूल नहीं जाऊंगा।
नहीं बेटा, ऐसा मत बोलो, मैं बहुत मेहनत करती हूँ तुम्हें पढ़ाने के लिए। मैं तो चाहती हूँ तुम पढ़ लिख कर बहुत अच्छा सा काम करो।
बस फिर ऐसे ही मीनू चिड़िया मानो चिड़े को समझा देती है कि अब वे किसी के सामने नहीं आएगी तो मानो चिड़ा अपनी पढ़ाई ना छोड़े। फिर अब अगले दिन सुबह जब वे मानो चिड़ा स्कूल जाता है तो मानो चिड़े के दोस्त राजू कौवे के माता पिता Kalu kauwa और प्रिया कौवी मीनू चिड़िया के पास आ जाते हैं।
मीनू चिड़िया, कल मेरे बेटे राजू कौवे का जन्मदिन है, इसीलिए तुम अपने बेटे को लेकर मेरे बेटे के जन्मदिन पर आ जाना।
हाँ मीनू चिड़िया, हम तुम्हारा इंतजार करेंगे।
अब ऐसा कहकर वे दोनों वहां से चले जाते हैं। अब जब स्कूल की छुट्टी पर मानो चिड़ा घर वापस आता है तो मीनू चिड़िया उसे राजू कौवे के जन्मदिन के बारे में बताती है।
अरे क्या ही जरूरत थी आपको राजू कौवे के माता पिता के सामने आने के लिए, आपने गेट ही क्यों खोला है? और हाँ, राजू कौवे के जन्मदिन पर सिर्फ मैं अकेला ही जाऊंगा, आपको जाने की जरूरत नहीं है। मैं वहाँ पर जाकर सबसे कह दूंगा कि आपकी तबीयत खराब है, इसीलिए आप नहीं आई हैं।
फिर मानो चिड़े की ऐसी कड़वी बातें सुनकर मीनू चिड़िया अपने मन ही मन काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाती है। फिर अब अगले दिन वे मानो चिड़ा मीनू चिड़िया को घर में बंद करके राजू कौवे के जन्मदिन पर चला जाता है। बस फिर ऐसे ही अब कुछ साल गुजर जाते हैं और मानो चिड़ा भी बड़ा हो जाता है। अब मानो चिड़ा भी एक अच्छी जगह पर काम पे लग जाता है। आज भी जब मानो चिड़े के दोस्त उसके घर पर आते थे तो वे मीनू चिड़िया को एक कमरे के अंदर बंद कर देता था। फिर एक दिन अचानक मानो चिड़ा मीनू चिड़िया से कहने लगता है।
अब मैं थक गया हूँ तुम्हें पक्षियों से छुपाते छुपाते। तुम ऐसा क्यों नहीं करती हो कि हमारे दूसरे जंगल वाले घर में रहने के लिए चली जाओ तुम।
मानो चिड़े की ये बातें सुनकर तो मीनू चिड़िया अपने मन ही मन रो रही होती है, लेकिन वे मानो चिड़े से कहने लगती है।
अच्छा ठीक है बेटा, मैं तुम्हें अच्छी जगह पर काम करता हुआ देखना चाहती थी, वो मैंने देख लिया है तुम्हें। अब अगर तुम्हारी खुशी मुझे यहाँ से भेजने में ही है तो मैं कल ही चली जाऊंगी यहाँ से।
बस फिर ऐसे ही रात हो जाती है और घर में वे दोनों सो जाते हैं। फिर अगले दिन सुबह होते ही मानो चिड़ा तो अपने काम पर चला जाता है और मीनू चिड़िया भी दूसरे जंगल जाने के लिए निकल जाती है। मीनू चिड़िया दूसरे जंगल जा ही रही होती है, तभी रास्ते में उसे रंगीन पक्षी रोककर कहने लगता है।
अरे मीनू चिड़िया, तुम कहाँ पर जा रही हो? तुम्हारा बेटा मानो चिड़ा जहाँ पर काम करता था वहाँ पर आग लग गई है। जंगल के सभी पक्षी जो वहाँ काम कर रहे थे वो तो बाहर निकल गए हैं, लेकिन तुम्हारा बेटा आग में ही फंसा हुआ है।
रंगीन पक्षी के मुंह से ये बातें सुनकर तो मीनू चिड़िया फौरन से मानो चिड़े के उधर आ जाती है। वहां पर सभी पक्षी होते हैं पर मानो चिड़ा तो आग के अंदर फंसा होता है। फिर मीनू चिड़िया बिना कुछ सोचे समझे आग के अंदर कूद जाती है और काफ़ी मेहनत से मानो चिड़े को बचाकर आग से बाहर ले आती है। फिर अब आग में जाने की वजह से मीनू चिड़िया का तो पूरा का पूरा मुंह जल जाता है और वहीं पर ही उसकी मृत्यु हो जाती है।
देखो बेटा मानो चिड़े, ये बेचारी बिना कुछ सोचे समझे आग में कूद गई तुम्हें बचाने के लिए, और तुम्हें तो बचा कर ले आई, लेकिन देखो खुद इसके साथ क्या हो गया है। और तुम बताओ इसके साथ क्या करते थे?
हाँ मानो चिड़े, अब हम तुम्हें एक सच बात बताते हैं। जब तुम बहुत ज्यादा छोटे थे तो तुम्हें कुछ जालिम चीलें पकड़ कर ले गई थी और वो तुम्हें आग में जला रही थी। तभी ये मीनू चिड़िया ही थी जिसने तुम्हें आग से बचाया था और इसका खुद का आधा मुंह जल गया था।
अब पक्षियों के मुंह से ये सारी बातें सुनकर तो मानो चिड़ा काफ़ी ज़्यादा शर्मिंदा हो जाता है और कहने लगता है,
अरे माँ, मुझे माफ कर दो, मैं तो सारी जिंदगी तुम्हारे साथ बिल्कुल भी अच्छा सलूक नहीं करता था और तुमने तो जाते जाते भी मेरी जान बचा ली है, तुम मुझे माफ कर दो।
तुम भले ही माफी मांगो या कुछ भी करो, अब मीनू चिड़िया वापस नहीं आने वाली है। अब तुम्हारे पास सिर्फ पछतावे और शर्मिंदगी के अलावा कुछ भी नहीं बचा है।
फिर क्या था, अब वे मानो चिड़ा तो किसी भी पक्षी का सामना करने के हाल में नहीं था। अब वो हमेशा अपने घर में ही अकेला रहता था। मानो चिड़ा सारी ज़िंदगी मीनू चिड़िया के साथ जैसा करता आया था, इसी वजह से उसको भी वैसी ही सज़ा मिल रही थी। ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। जंगल में एक मीनू चिड़िया भी रहा करती थी। वह मीनू चिड़िया जंगल में ठेले के ऊपर अपनी एक चक्की रखकर बैठा करती थी और उसी चक्की से जंगल के सभी पक्षियों को आटा पीस कर दिया करती थी। बस सारा दिन वे आटा पीस कर ही अपने घर का गुजारा किया करती थी। फिर एक दिन की बात है, Kalu kauwa मीनू चिड़िया के पास ढेर सारा अनाज पिसवाने के लिए ले आता है।
लो भाई मीनू चिड़िया, ये देखो कितना सारा अनाज है ये। अब ये अनाज कल तक तुम मुझे पीस कर दे देना।
ठीक है कालू कौवे, जैसे ही पहले का अनाज पिस जाएगा तो फिर मैं तुम्हारा अनाज भी पीस दूंगी।
बस फिर Kalu kauwa अनाज देकर वहां से चला जाता है और मीनू चिड़िया चक्की पर अनाज पीसने लग जाती है। शाम तक वे मीनू चिड़िया कालू कौवे और जंगल के बाकी पक्षियों का अनाज पीसकर एक जगह पर रख देती है। तभी अचानक से वहां पर एक हवा का तूफान आ जाता है। उस हवा के तूफान के कारण मीनू चिड़िया ने जो आटा पीस कर रखा था वह सारा पक्षियों का आटा गिर जाता है।
अरे ये क्या हो गया है, इतनी मुश्किल से मैंने ये अनाज पीसा था और अब तो सारा का सारा आटा इस हवा के तूफान की वजह से गिर गया है। अब जब सभी पक्षी अपना आटा वापस मांगने आएंगे तो मैं उनको क्या दूंगी? मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। अभी जाती हूँ मैं उस तूफान के पास, अब वो ही मुझे दोबारा से ये आटा देगा।
बस फिर अब वे मीनू चिड़िया गुस्से में एक पहाड़ी के पास आ जाती है। उस पहाड़ी पर ही वे तूफान जोर जोर से घूम रहा होता है।
अरे तूफान भैया, तुम अचानक से वहाँ पर क्यों आ गए थे? तुम्हारी वजह से ही मैंने जंगल के पक्षियों का जो अनाज पीसा था वो सारा का सारा गिर गया है। अब वो सब पक्षी मुझसे जब अनाज मांगेंगे तो मैं उनको क्या दूंगी? अब मुझे ही तुम्हें कोई हल बताना होगा।
अच्छा, ऐसी बात है। अगर इन सब में मेरी गलती है तो मैं अपनी गलती मानता हूँ और मैं तुम्हें बदले में एक चीज़ देता हूँ जिससे तुम्हारी परेशानी हल हो जाएगी।
फिर वे तूफान उस मीनू चिड़िया को एक जादुई बर्तन देता है और कहने लगता है,
मीनू चिड़िया, ये एक जादुई बर्तन है। मैं एक जगह पर अपनी तूफानी हवा लेकर गया था। वहां पर मेरी हवा के कारण से एक जादुई बर्तन मेरे पास उड़ता हुआ आ गया था, इसीलिए मैंने ये बर्तन अपने पास रख लिया था। ये जादुई बर्तन तुम अभी अपने साथ ले जाओ और जाकर इसे अपने घर में अपने सामने रखकर ये मंत्र पढ़ना। बर्तन बर्तन जादुई बर्तन, कर दे जादू जादू से, बर्तन भर दे आटे से। फिर देखना, ऐसा कहते ही ये पूरा बर्तन आटे से भर जाएगा।
अच्छा ठीक है, फिर मैं अभी घर जाती हूँ और जाकर इस जादुई बर्तन को आजमाती हूँ।
फिर अब वे मीनू चिड़िया खुशी खुशी वे बर्तन लेकर अपने घर वापस जा रही होती है। तभी रास्ते में वे Kalu kauwa उस मीनू चिड़िया के पास नया बर्तन देखकर सोचने लगता है।
अरे ये नया बर्तन कहाँ से आ गया है इस मीनू चिड़िया के पास? ये तो बहुत ही ज्यादा गरीब है, इसके पास तो नई चक्की लेने के लिए भी पैसे नहीं है। फिर अचानक से इसके पास ये नया बर्तन कहाँ से आ गया है? मुझे इसका पता लगाना ही होगा। चलो मैं इसका पीछा करता हूँ।
फिर Kalu kauwa मीनू चिड़िया का छुपकर पीछा करने लगता है और जब मीनू चिड़िया अपने घर में आ जाती है तो Kalu kauwa उसके बाहर छुपकर सब कुछ देखने लगता है।
चलो ये बर्तन लेकर तो मैं यहाँ पर आ गई हूँ, अब मैं इस जादुई बर्तन को आजमाती हूँ। जादुई बर्तन जादुई बर्तन, कर दे जादू जादू से, भर दे बर्तन आटे से।
बस फिर मीनू चिड़िया के वे मंत्र पढ़ते ही वे पूरा जादुई बर्तन आटे से भर जाता है।
अरे वाह, ये तो सच में ही जादू हो गया है। अब तो मुझे ज्यादा मेहनत करके वो पुरानी सी चक्की भी नहीं चलानी पड़ेगी।
दूसरी तरफ वे Kalu kauwa ये सब कुछ देखकर काफी ज्यादा हैरान हो जाता है।
अरे ये बर्तन तो कमाल का है, मुझे कुछ भी करके इस बर्तन को चुराना ही होगा। लेकिन अगर मैं इस जादुई बर्तन को चुराऊंगा तो ये मीनू चिड़िया जरूर सभी पक्षियों के घरों को देखेगी। इसलिए अब मैं एक काम करता हूँ, मैं इस जादुई बर्तन को एक दूसरे बर्तन से बदल देता हूँ।
फिर अब रात होने पर जब मीनू चिड़िया अपने घर पर सो जाती है तभी Kalu kauwa उसके घर में एक नकली बर्तन लेकर आता है और असली जादुई बर्तन वहां से ले जाता है।
फिर अब अगले दिन सुबह होते ही जब वह मीनू चिड़िया उस बर्तन को सामने रखकर मंत्र पढ़ती है तो आज तो उस मंत्र से कुछ भी जादू नहीं होता है। फिर अब मीनू चिड़िया काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और कई बार मंत्र पढ़कर जादू करने की कोशिश करती है, लेकिन वह बर्तन नकली था, इस कारण से जादू नहीं होता।
अरे मुझे लगता है उस तूफान ने मुझे धोखा दिया है। मैं अभी जाती हूँ उस तूफान के पास और अभी उससे पूछती हूँ।
फिर मीनू चिड़िया दोबारा से उस पहाड़ी पर तूफान के पास आ जाती है।
अरे अरे भाई, क्या हो गया है? तुम इतने गुस्से में फिर से यहाँ पर क्यों आई हो?
अरे तूफान, तुमने मुझे धोखा दिया है, ये लो अपना बर्तन वापस रख लो, ये कोई भी जादू नहीं कर रहा है।
अरे ये तुम मुझे कौन सा बर्तन दे रही हो? ये तो वो बर्तन ही नहीं है, मैंने तो तुम्हें दूसरा बर्तन दिया था।
अरे तो फिर क्या मैं झूठ बोल रही हूँ तुमसे? ये वही बर्तन है।
अच्छा अच्छा, रुको जरा, तुम गुस्सा मत करो, मैं तुम्हें कोई और चीज देता हूँ।
फिर अब वह तूफान मीनू चिड़िया को एक जादुई थैला देता है।
ये एक जादुई थैला है, इस थैले से भी उसी तरह से आटा निकलेगा जिस तरह से उस बर्तन से आटा निकलता था।
बस फिर अब वे मीनू चिड़िया वे थैला लेकर वापस अपने घर की तरफ जा रही होती है। तभी इस बार भी वे Kalu kauwa उस मीनू चिड़िया को वे थैला ले जाते हुए देख लेता है।
लगता है मीनू चिड़िया के पास जो ये थैला है इसमें भी जरूर कोई ना कोई जादू होगा, मुझे अब जाकर पता करना होगा।
अब इस बार भी वे Kalu kauwa मीनू चिड़िया का पीछा करते हुए उसके घर के बाहर आकर छुप जाता है। बस अब वे मीनू चिड़िया दोबारा से मंत्र पढ़ती है और उस थैले से पहले की तरह आटा निकलने लग जाता है। अब मीनू चिड़िया उस जादू को बार बार करती है ताकि उसे यकीन हो जाए कि वह तूफान झूठ नहीं बोल रहा।
लगता है इस बार तूफान ने मुझे कोई धोखा नहीं दिया है, ये बिल्कुल सही है थैला।
अब वे मीनू चिड़िया काफ़ी ज़्यादा खुश हो रही होती है और दूसरी तरफ वे Kalu kauwa अपने मन ही मन मीनू चिड़िया का ये जादुई थैला चुराने के बारे में सोच रहा होता है। फिर अब आज रात भी मीनू चिड़िया जब अपने घर में सो रही होती है तभी वह Kalu kauwa उसके घर में आता है और उसका जादुई थैला भी बदल देता है। फिर अब अगले दिन सुबह उठकर जब मीनू चिड़िया दोबारा से जादू करती है तो आज फिर से जादू नहीं होता।
ऐसा कैसे हो जाता है? रोजाना एक दिन के बाद जादू होना कैसे बंद हो जाता है? मुझे अब जाकर तूफान से पूछना होगा।
फिर अब मीनू चिड़िया दोबारा से उस पहाड़ी के पास तूफान के पास आ जाती है और उसे सब कुछ बता देती है। अब वह तूफान थैला देखकर पहचान जाता है कि ये वे जादुई थैला नहीं है।
इस बार मैं तुम्हें एक ऐसी चीज देता हूँ जिससे तुम्हें यकीन हो जाएगा कि मैं बिल्कुल भी धोखा नहीं दे रहा था तुम्हें।
फिर अब वह तूफान उस मीनू चिड़िया को एक लाठी देता है।
अरे तूफान, मैं इस लाठी का क्या करूंगी?
बस तुम आज रात इस लाठी को अपने साथ रखना, फिर रात में जब तुम्हें चोर मिल जाए तो तुम इस लाठी के पास जाकर मंत्र पढ़ना कि लाठी लाठी चोर को सजा दे।
बस फिर अब वे मीनू चिड़िया वो जादुई लाठी लेकर अपने घर पर आ जाती है।
आज भी उस कालू कौवे ने मीनू चिड़िया के पास उस लाठी को देख लिया होता है और उस लाठी को चुराने के बारे में भी सोच लिया होता है। फिर अब मीनू चिड़िया रात को अपने घर पर सोने का नाटक करती है और वे Kalu kauwa रात को वे लाठी चुराने के लिए आ जाता है। फिर जैसे ही वे Kalu kauwa उस लाठी को हाथ लगाता है, मीनू चिड़िया फौरन उठ जाती है और मंत्र पढ़ने लगती है।
लाठी लाठी चोर को सजा दे।
बस फिर मंत्र पढ़ते ही वे लाठी कालू कौवे को खूब ज़्यादा मारने लगती है।
अरे अरे मीनू चिड़िया, इस लाठी को रोको, मुझे माफ कर दो मीनू चिड़िया, मुझे माफ कर दो।
मेरा सारा चुराया हुआ सामान वापस ला कर दो।
फिर अब वे मीनू चिड़िया उस जादुई लाठी को रोक देती है और वे Kalu kauwa चुराया हुआ सारा सामान मीनू चिड़िया को वापस ला कर दे देता है।
अब आइंदा तुम चोरी मत करना, वरना मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं।
बस फिर ऐसे ही उस कालू कौवे को उसकी गलती की सज़ा मिल जाती है और अब वे मीनू चिड़िया उस जादुई बर्तन से दोबारा से आटा निकालने लग जाती है और ऐसे ही अब मीनू चिड़िया के हालात भी ठीक हो जाते हैं।